जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों अगर आप Indian Army और पैरामिलिट्री फोर्सेज की तैयारी कर रहे हैं, Indian Army में सोल्जर, जीडी, क्लर्क, ट्रेडमैन, टेक्निकल के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर आपके लिए बड़ी खबर, 2021 के बड़े बदलाव। अब सेना में भर्ती होने के लिए इन योग्यताओं के साथ ही दोस्तों इन सावधानियों को भी ध्यान में रखकर आपको सेना भर्ती में शामिल होना पड़ेगा, क्योंकि अब सेना के हाईटेक सिस्टम के द्वारा बहुत सारे कैंडिडेट जो देश भर में अलग अलग राज्यों से जो लगातार सेना भर्ती की तैयारी करते रहते हैं और जब वो हर बार रेस क्वालिफाई कर लेते हैं या वो मेडिकली अनफिट हो जाते हैं या फिर वो रिटर्न में बाहर हो जाते, लेकिन दोस्तों सेना की भर्ती है वो साल में एक बार आती है और ऐसे में वो ओवरेज हो जाते हैं और उसके बाद में वो दोस्तों अपनी एज कम कराने के लिए नई मार्कशीट बनाते हैं, आधार कार्ड में करेक्शन करवाते हैं, उसके बाद सेना रैली भर्तियों में जाते हैं। और बहुत सारे कैंडिडेट आपने देखे भी होंगे जो पहले भर्ती भी हो चुके। ऐसा सेना की तरफ से क्या अब ऐसा हो सकता है? सेना की तरफ से हाईटेक सिस्टम के द्वारा ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट पकड़े जा रहे। अब देश भर में ये सिस्टम लागू किया जा रहा है। 2021 के बड़े बदलाव, बिल्कुल 2021 में क्या क्या बड़े बदलाव अब सेना भर्ती की तरफ से किए जा रहे हैं। दोस्तों इसको लेकर पूरी जानकारी आपको डिटेल से बताने वाले हैं। अगर आप भी सेना रैली भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण साबित रहने वाला। आप वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा, साथ वीडियो को लाइक कर दे। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप जरूर बताएं कि आप कौन से राज्य से बिलोंग करते हैं। और अभी तक आपने टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, जाके टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर ले। वहां पर आपको Indian Army और टी आर्मी की हर प्रकार की रैली भर्ती की अपडेट मिलती रहेगी। साथ ही सेना भर्ती के आपके प्रीवियस ईयर के पेपर भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर तैयारी के लिए मिलते रहेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों 2021 में सेना रैली भर्ती में होने वाले बड़े बदलाव। सबसे पहले मैं बता देता हूं, बहुत सारे अभ्यर्थियों के डाउट रहती है कि सर क्या जो ओपन की जो मार्कशीट होती है क्या सेना रैली भर्तियों में स्वीकार की जाती है या नहीं की जाती है। तो सबसे पहले मैं बता देता हूं, अगर आप ओपन दिल्ली बोर्ड या फिर किसी भी स्टेट बोर्ड के मान्यता प्राप्त बोर्ड है, जैसा दिल्ली का जो ओपन बोर्ड है एनआईओएस, वो मान्यता प्राप्त बोर्ड है, अगर उससे आप दसवीं करते हैं तो आपकी मार्कशीट सेना रैली भर्ती में बिल्कुल चलेगी और आपको क्वालिफाई कर दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर आप दूसरी बार दसवीं कर रहे हो और ओपन बोर्ड से दसवीं कर रहे हो और उसके बाद में अगर आप आधार कार्ड में करेक्शन करवा रहे हो, क्योंकि सेना रैली भर्ती में बिना आधार कार्ड आप क्वालिफाई हो भी नहीं सकते, क्योंकि जैसे ही आप फिजिकल क्वालिफाई करोगे उसके बाद में जैसे आपके डॉक्यूमेंटेशन होंगे सबसे पहले आपका आधार कार्ड वेरिफिकेशन किया जाएगा और आधार कार्ड वेरिफिकेशन में भी आपके फोन से ओटीपी लेकर पूरे आधार कार्ड का बायोडाटा देखा जाएगा, जिससे अगर आपने आधार कार्ड में क्या-क्या करेक्शन करवाए हैं ये सब पकड़े जाते हैं। दोस्तों सेना के हाईटेक सिस्टम से 2020 में भी जो सेना रैली भर्ती हुई उन सभी में ये सिस्टम लागू किया गया था, लेकिन बहुत सारे राज्यों में अभी तक लागू नहीं हो पाया था। अब देश भर में लागू किया जा रहा है। 2020 की जो सेना रैली भर्ती है उसके नतीजों की बात करें तो बहुत सारे कैंडिडेट जो फर्जी दस्तावेजों के कारण सेना में भर्ती होने के लिए लगातार तैयारी कर रहे थे, अब वो सभी कैंडिडेट बाहर हो गए, क्योंकि सेना के हाईटेक सिस्टम से सेना के भर्ती स्थल पर ही बहुत सारे कैंडिडेट पकड़े जाते हैं। तो अगर आप भी दोस्तों, अगर आप भी सेना से ओवरेज हो चुके हैं सोल्जर जीडी से, और उसके बाद में अगर आप भी आयु कम कराकर दूसरी मार्कशीट बनाकर उसमें एज अपनी कम करवा के आधार कार्ड करेक्शन करवा के अगर आप सेना रैली भर्ती में जा रहे हैं तो दोस्तों आपके लिए बहुत बड़ा खतरा हो सकता है। हो सकता है आपको सेना की तरफ से दोस्तों आगे के कुछ सालों के लिए सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रतिबंधित भी किया जा सकता है। तो दोस्तों 2021 में सेना की तरफ से ये बड़े सिस्टम किए गए, जिसके बाद सेना रैली भर्तियों में अब काफ़ी कम भीड़ देखने को मिलने वाली है। और ऐसी इसी कारण एक साल में दो दो सेना रैली भर्ती अभी आपके होने जा रही है। इस साल दोस्तों जो जनवरी और जो रैली भर्ती आपके फरवरी मार्च में हुई थी, जो रैली भर्ती आपकी सितंबर अक्टूबर में हुई थी, वो रैली भर्तियां फिर से दोस्तों इसी साल आपके शुरू हो चुकी है, मतलब जून जुलाई में आ रही है। तो लगभग छः महीने या सात महीने से सेना रैली भर्तियां होना शुरू हो चुका है। तो दोस्तों सेना रैली भर्ती में अगर आप जा रहे हैं तो इन चीज़ों का आपको ध्यान में रखना होगा। साथ में ये जानकारी अपने दोस्तों के पास में आप जरूर शेयर कर दें ताकि आपके दोस्त भी कोई किसी प्रकार की गलती ना कर बैठे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।